Hello guys, welcome back to ComicHind. हम आ चुके हैं अवेंजर्स के 49th पार्ट में और ये World War She-Hulk का फोर्थ पार्ट होने वाला है। तो अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो जैसा कि हम लास्ट वाले एपिसोड्स में देख चुके हैं, गोरिल्ला मैन ने गोपनीय डील की होती है विंटर गार्ड के साथ ताकि वो hulk को किडनैप करके रशिया में ले जाएं। वहां उस पे केस चलाया जाता है और रेड स्केयर में हुई तबाही के लिए सजा भी सुनाई जाती है। उसको वहां के बदनाम red room में बंद किया जाता है। वहां वैम्पायर उसका खून पीते हैं और उसका ब्रेन वॉश भी किया जाता है, जिससे कि वो बदल के बन जाती है Winter Hulk. इसी बीच वो वहां से भाग गई और उसने गोरिल्ला मैन को भी बंदी बना लिया और वो उसको अपने साथ एटलांटियन जोन में ले गई। वहां वो एक अल्टीमेट मिशन करने वाली है जो कि है नमोर की हत्या करना। बट विंटर गार्ड की red widow भी उसके पीछे ही है और उसका मिशन तो ये है ये एटलांटियन की नस्ल को ही खत्म करना है। तो ये सीन है एक मिड अटलांटिक चोटी का। तो यहाँ सभी ने नामोर के खिलाफ बगावत की हुई है। वो कहता है तुम में से जो भी मुझे यहाँ चैलेंज करने के लिए आया है अपने राइटफुल किंग ऑफ Atlantis को उसका सिंहासन पाने के लिए, तो भीड़ में से आगे आओ, तुम में से जो भी उसे क्लेम करना चाहता है। तो टूथफेस कहता है भीड़ में से बाहर निकलें, ऐसा तो नहीं होने वाला, हम सभी तुम्हें चैलेंज देने के लिए आए हैं। तो नमोर कहता है तो ठीक है, तो खुद के लिए चुन लो तुम्हें कैसे खत्म होना है, तुम में से कोई भी देशद्रोही नहीं बचने वाला, तो तुम सभी एक साथ खत्म होना चाहोगे या मैं एक एक करके ढेर लगा दूं। तो एंड्रोमेडा उसको कहती है नमोर अपने लोगों के रोने की आवाजें सुनो, तुम्हारा शासन बिल्कुल भी अच्छा नहीं रहा। पहले तो तुमने सता के लोगों को पानी में सांस लेने वाला बनाया, उसके बाद फिनिक्स वाले केस में भी तुमसे कुछ नहीं हो पाया, तुम्हारा जो प्लान था सता को जीतने वाला वो भी फेल हो गया। तो ये टाइम है चेंज का, बट इसको खूनी मत बनाओ। तभी नमोर कहता है युद्ध के लिए काफी सहन शक्ति चाहिए होती है, यहाँ के लोगों को सुख इसलिए मिला है क्योंकि मैंने युद्ध लड़े हैं और उनको जीता भी है। मेरा विश्वास करो हम लोगों की महिमा बढ़ने वाली है, बट ये तभी होगा जब हम एक साथ होंगे, क्योंकि विश्वास में ही असली शक्ति होती है। तो वहाँ सभी लोग चिल्लाने लगते हैं तुम झूठे हो, तुम्हारे फेफड़ों में नमक से ज्यादा चीनी भरी हुई है, तुमने कहा था कि फिनिक्स हमें बचा लेगी, बट उसने तुम्हें नहीं चुना, उसने भी तुम्हें नीचा दिखाया जैसे कि हमने दिखाया है। टूटे हुए किंग को निकालो, इसको बोन वाले कीड़ों को खिला दो। तो नमोर को गुस्सा आता है, वो कहता है उसके बाद क्या, यहाँ कौन शासन करेगा, तुम में से कौन अपने साथ जीवन का टाइम निकाल देगा सी ऑफ ब्लड में स्विम करते हुए, कौन जाना चाहेगा अनंत काल के लिए आग की लेक में, क्योंकि किंग बनने के लिए ये सब कुछ करना पड़ता है। है कोई तुम में से? अभी हम देखते हैं कि she hulk भी वहां पहुंच चुकी है, उसके एक मुक्के से आसपास के सभी लोग गिर जाते हैं। तो अभी के टाइम में ब्लैक पैंथर हमें पहले की बातचीत को बता रहा है। वो कहता है ये अवेंजर्स की ब्रीफिंग है दिल्ली के इंटेलिजेंस की, इसको बनाया है अकोए और एजेंट्स ऑफ वकांडा ने, इसका सब्जेक्ट है Atlantis, ये किंगडम ऑफ सी है, यहाँ हिंसक क्रांति आने वाली है। वहाँ के सबसे शक्तिशाली गुट, जिसमें कि आते हैं सी blade, कट्टरपंथी ऑक्टोप्रीस्ट, नमोर के अपने डिफेंडर ऑफ द डीप और नई बनी ब्लैक टाइड, ये सभी अपने किंग के खिलाफ खड़े हो गए हैं। यहाँ तख्ता पलट हो सकता है। लगता नहीं है कि नमोर का शासन बचेगा। तो यहाँ hulk नमोर पे हमला कर देती है। ये सीन है Atlantis का। यहाँ red widow अपने साथियों के साथ पहुंच जाती है। उसने वहाँ की सेना को भी खत्म कर दिया है। तो ब्लैक पैंथर बताता है उसका शासन चाहे चला भी जाए, बट ये भी वहाँ खूनी खेल होने से नहीं रोक पाएगा। शिपिंग लेन पे हमला करके उन्होंने अपने काफी दुश्मन बना लिए हैं। ऐसे उन्होंने बहुत ही शक्तिशाली लोगों को अपना दुश्मन बना लिया है, जिनमें कि बड़े-बड़े कॉरपोरेशन भी हैं। रशिया का ये प्लान काफी महीनों से था कि वहां पे हिंसा की जाए और सभी जगह का पब्लिक ओपिनियन भी अटलांटियंस के खिलाफ हो जाए। ये सब रिपोर्ट देखो जो कि वोस्टेक की है विंटर गार्ड के। लगता है कि वो उनका वन मैन साइबर जासूस है। उनकी बातचीत से पता चलता है कि रशिया वाले उनकी आपसी फूट का फायदा उठाना चाहते हैं। वो चुपके से उन पे अटैक करने वाले हैं। जो स्टार्क की निगरानी रखने वाली सैटेलाइट है वो भी बताती है कि वहाँ की वुल्फ स्पाइडर सेना ने अभी-अभी एक वॉरहेड को निकाला है, जहां वो अपने परमाणु हथियार रखते हैं। कहा जाता है कि वो एक रशियन गामा बॉम्ब है जो कि 68 मेगाटन का है। इन केस वो Atlantis की कैपिटल सिटी में फट गया तो उसकी रेडिएशन काफी घातक होने वाली है, जो एक बार में 12 स्क्वायर माइल में फैल जाएगी। उसके बाद जो आग की वेव फैलेगी वो नीचे से लेके अस्सी हजार फैटम्स तक होगी, जिससे अनुमान लगाया जा सकता है कि जिससे वहां के 11,780 वासी वहीं पे खत्म हो जाएंगे, या ऐसा कहा जाए जो भी 98% एटलांटियन की पॉपुलेशन है। अभी हम देखते हैं कि गोरिल्ला मैन भी वहां पहुंच जाता है। वो red widow के साथियों को खत्म कर देता है। तो वो उसको कहती है तो तुम सच में मरना चाहते हो ना, तुमने मुझे इसके लिए मना ही लिया, और वो उस पे हमला कर देती है। तो यहाँ ब्लैक पैंथर बताता है Winter Hulk का असली मिशन तो ये है कि वो उसका फायदा उठाएंगे। तो यहाँ बाकी लोग उन दोनों को लड़ते हुए देखते हैं। वो कहते हैं ये तो she hulk है ना, लगता है गॉड ऑफ सरपेंट क्राउन ने इसको भेजा है। तो एक कहता है हमें इससे क्या लेना देना, ये भी तो सतह में से आए हुए लोगों में से है जो कि हमारा मूवमेंट चुराने के लिए आई है, जैसे कि ये लोग सब कुछ हमसे चुरा लेते हैं। तो एक कहता है हम उसको खत्म नहीं करने देंगे अपने किंग को, इसका हक तो हमें होना चाहिए। तो एक कहता है इनको लड़ने दो, उसके बाद हम इन दोनों को ही नहीं छोड़ेंगे। तो ब्लैक पैंथर बताता है जैसे ही Atlantis तबाह हो जाएगा तो सभी जगह से जेनिफर की निंदा होगी, जिसमें कि उसका अपना देश भी होगा, क्योंकि यहाँ भी काफी एंटी अवेंजर्स लोग हैं जो कि यूएस की सरकार में हमेशा खड़े रहते हैं अवेंजर्स पे ब्लेम डालने के लिए। रशियन ने ये प्लान बहुत अच्छे से बनाया है। इसके पीछे का दिमाग red widow का लगता है, जो कि क्रेमलिन के आदेश मानती है। उनकी सफलता इन तीन बिंदुओं पे टिकी है। पहली तो ये कि एटलांटियन की पॉलिटिकल सिचुएशन कैसी खराब होने वाली है, उनको जल्दी ही आपस में लड़वाया जा सकता है। सेकंड ये कि red widow कितनी अच्छी खूनी है और उसके जासूसी एजेंट एक साथ कितने लोगों का खून भी कर सकते हैं, जिसपे तो मुझे छोटा सा भी सवाल नहीं है। और थर्ड ये जो कि जेनिफर की इंस्टेबिलिटी होगी मेंटल और फिजिकल वे में, जो कि उसके अभी के अवेंजर्स के टाइम में काफी अच्छी नहीं रही। तो यहाँ हम देखते हैं red widow गोरिल्ला मैन को खाई में फेंक देती है। तो वो कहता है वेल मुझे अभी ऐसा लगता है कि मैं मरना नहीं चाहता, और वो लोग वो बॉम्ब लेके चले जाते हैं। तो यहाँ ब्लैक पैंथर हमें बताता है तो एजेंट्स का ओपिनियन है कि क्या red widow ऐसा कर पाएगी, ऐसा हुआ तो हमें ग्लोबल कॉन्फ्लिक्ट देखने को मिल सकता है, जो कि बहुत ही कम सेना के लोगों के बीच में लड़ा जाएगा, बट उसमें आम लोगों के मरने की गिनती बहुत ही ज्यादा होने वाली है, जबकि वर्ल्ड को एक नई शेप मिलेगी कुछ शक्तिशाली लोगों की सनक से, और इससे निपटने के लिए वही हीरो बचेंगे जिनको निकाल दिया गया है। यही नया वे होने वाला है नए वर्ल्ड वॉर का, ऐसा ही होने वाला है World War She-Hulk. तो यहाँ वो नमोर को पीट रही होती है, बट वो तभी उसको छोड़ देती है। वो कहती है अपने लोगों को यहाँ से निकाल लो। वो अपना मास्क तोड़ देती है और वहाँ से चली जाती है। वो कहती है अवेंजर्स असेंबल। तो यहाँ ब्लैक पैंथर बताता है बट फिर भी हम ये मानते हैं कि चाहे इसके चांस बहुत ही ज्यादा कम है, जेनिफर जो कि पहले शील्ड की एजेंट भी रह चुकी है और वो काफी अनुभवी अवेंजर भी है, जिसने कि बहुत ही अच्छे से इन गामा शक्तियों को संभाला हुआ है कितने ही सालों से। इसी बीच उसने बैलेंस बनाया अपनी लॉ की जॉब के बीच में और अपने निजी सदमों के बीच में। इन सब के बीच में उसे पता है कि वो क्या करने वाली है। तो यहाँ उसे बाकी के लोग जाते हुए देख रहे होते हैं। वो कहते हैं क्या ये पागल हो गई, चलो इसको बोन वाले कीड़ों को खिला देते हैं। तो एक कहता है तुम इन कीड़ों के पीछे ही क्यों पड़े रहते हो? तो उनमें से एक कहता है किसी ने वो गड़गड़ाहट सुनी? तो उनमें से एक कहता है मैंने पहले सुनी है बट कभी भी इतनी डीप में नहीं, ये पॉसिबल कैसे हो सकता है? तो उनमें से एक कहता है ये है क्या? तो वो कहता है ऊपर वाले वर्ल्ड में इसको थंडर कहते हैं। तो हम देखते हैं कि वहाँ इतने डीप सी में भी बिजली चमकती है, वहाँ के सभी लोग चौंक जाते हैं। तो यहाँ बताया जाता है वकांडा के पानी वाले ड्रोन जो कि वहाँ की निगरानी रखते हैं, उन्होंने एक इंसिडेंट बताया है। वहाँ के मौसम में कुछ चेंज हुआ है, ऐसा लगता है कि पानी के बीच में कोई तूफान आया है। वहाँ नीचे से लेके ऊपर आसमान तक बिजली ही चमक रही है। ये एक अंडर वाटर थंडरस्टॉर्म है। ये कैसे हुआ किसी को नहीं पता, इसको एक्ट ऑफ गॉड में डाल दिया जाएगा। तो हम देखते हैं कि ये तो thor होता है। तो यहाँ ghost rider भी पहुंच चुका है। वो कहता है वो तूफान यहाँ से होते हुए निकल गया है, जो लास्ट बचे थे मैंने उनको पकड़ लिया है, अभी सब कुछ खाली है, तुम्हारे और रशियंस के बीच में कोई नहीं आएगा, तुम उनको छोड़ना मत जैन। तो यहाँ हमें एक सेशन की बातचीत बताई जाती है जो कि जेनिफर और टचाला के बीच में है, जिसका कि सब्जेक्ट है एक सुझाव खुफिया हल के लिए। तो यहाँ टचाला कहता है मैं तुम्हें सच बताना चाहूंगा जेनिफर, मुझे तुम्हारे इस ऑपरेशन के बारे में कुछ गंभीर शंका है। तो वो कहती है टचाला मुझे पता है, बट मुझे खुशी है कि तुम्हें मुझ पे भरोसा है, सही कहा ना मैंने। तो वो कहता है उन्होंने तुम्हें पकड़ लिया तो तुम्हें काफी हफ्तों तक जेल में रहना पड़ेगा, वहां तुम्हें red room में ले जाके तुम्हारा ब्रेन वॉश किया जाएगा, जो कि किसी को भी तोड़ सकता है, तुम जैसे अवेंजर को भी, खासकर उस अवेंजर को जो अपनी क्षमताओं को कंट्रोल नहीं कर पा रहा। तो वो कहती है तुम्हें ऐसा लगता है? तो वो कहता है देखो जैन, ये मेरे हाथ में नहीं है, अभी जो तुम्हें खतरा है फिजिकली और मेंटली, उसके लिए सही यही होगा कि तुम्हें कुछ टाइम के लिए ड्यूटी से छुट्टी दी जाए। तो वो कहती है, तुमने ऐसा किया तो मैं ये छोड़ के अकेली चली जाऊंगी। तुम एक महान किंग हो सकते हो टचाला, बट बातों में तुम एक वकील से नहीं जीत पाओगे। रशियन कुछ प्लान करने वाले हैं Atlantis में, हमें वो जानना होगा कि वो क्या है। तो उनको रोकने के लिए अगर मुझे वहां जाना भी पड़े तो मैं जाऊंगी। तो टचाला कहता है, तुम्हें पता है ना तुम्हारे साथ वो red widow वहां पे क्या कर सकती है। तो जेनिफर कहती है, मुझे पता है कि उसे ऐसा लगता है कि वो मुझे तोड़ सकती है, इसीलिए तो मुझे जाना होगा ना। तो यहाँ हम देखते हैं कि hulk और विडो के बीच में फाइट होती है, बट तभी वो उसको चकमा दे के वहां से भागती है। वो कहती है, काउंटडाउन चला दो, मैं red widow हूँ, मुझे बैकअप चाहिए, मैं फेल सेफ को डिप्लॉय करने वाली हूँ। तभी वो खुद में एक इंजेक्शन घुसा लेती है। वो कहती है, हाँ सर, आपने जो hulk का ब्लड बनाया था वो मेरे सुपर सोल्जर सीरम के साथ अच्छे से मिक्स हो रहा है। इन केस मैं नहीं बची तो मैं आपको बताना चाहूंगी कि मुझे हमेशा आपसे लव रहेगा। तो यहाँ टचाला कहता है, तो जेनिफर तुम मुझे ये कहना चाहती हो कि तुम उसके सामने नहीं टूटने वाली? तो वो कहती है, हाँ मैंने तुम्हें यही कहा है, ये बात अभी रिकॉर्ड में रहने वाली है। तो यहाँ हम देखते हैं कि पेरुनो चेरनबर्ग भी पहुंच चुके हैं रशियन का साथ देने के लिए। तो यहाँ हम देखते हैं विडो बन चुकी है विडो hulk. तो जेनिफर टिचाला को कहती है, विंटर गार्ड को खत्म करने के लिए मुझे जो भी करना होगा वो मैं करूंगी। इसके लिए मैं रशियंस के प्लान में जाऊंगी, Atlantis को बचाने के लिए, उस विडो को दिखाने के लिए कि वो मुझे नहीं तोड़ सकती। उनको ये पता चलेगा कि उन्होंने ऐसा किया तो क्या होगा, उनको ये दिखाने के लिए कि वो टूट जाएंगे और वो भी मेरे हाथों से, उनमें से कोई नहीं बचेगा, उनको तोड़ के गाड़ दिया जाएगा। तो उन रशियन गॉड से लड़ने के लिए thor भी आ चुका है, Atlantis के लोग भी वहां से भाग रहे हैं, ghost rider भी वही हैं। तो यहाँ टिचाला जेनिफर को कहता है, मुझे पता है ये मिशन तुम्हारे लिए क्या मायने रखता है, तुमने इस टाइम में काफी कुछ देखा है, जैसे कि Thanos, the final host, the Cotati, the battle for the Phoenix. तुमने अपने शक्तियों के लेवल को भी बढ़ाया है, जिस वे में तुम hulk को मैनिफेस्ट करती हो उसको भी। अभी तुम पे प्रेशर है कि तुम्हें विंटर गार्ड ने निशाना बनाया हुआ है। तो ये मिशन देने से पहले मैं तुमसे जानना चाहूंगा, तुम सच में मुझे ये बताओ कि तुम्हें कैसा फील होता है, क्या तुम्हें खुद के जैसा फील होता है? तो जेनिफर बस हंसती है और वो और भी ज्यादा हंसते जाती है। तो यहाँ हम देखते हैं कि उसने विडो को तो पीट दिया है, बट वो बॉम्ब तो फूटने ही वाला है। तो गाइस इसी के साथ हमारा ये पार्ट खत्म होता है। नेक्स्ट पार्ट देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक भी कर दीजिए। हम भी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।